हे गाइस, तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले Disneyplus hotstar की movie patna shuklla देख के खत्म करी और सच बताऊँ यार, ये movie मुझे कुछ खास पसंद नहीं आई और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ इस पर तो मैं आगे वीडियो में बात करूंगा। अगर मैं इसी कहानी की बात करूँ तो ये कहानी मिसेस शुक्ला नाम की एक लॉयर की, जिसकी लाइफ में सब कुछ उस वक्त बदल जाता है जब, अ, उसे एक ऐसा केस मिलता है जब एक लड़की उसके पास आके कहती है कि उसके मार्क्स जितने आने चाहिए थे उतने नहीं आए और वो फेल हो गई है। अब पटना जो हमारी मिसेस शुक्ला रहती है वो किस तरह से इस पूरे केस को इन्वेस्टिगेट करती है, किस तरह से वो इसका केस लड़ती है, क्या कुछ होता है, यही सब हमें इस movie में देखने को मिलता है। अगर मैं इस स्क्रीन प्ले की बात करूँ तो पर्सनली मुझे इस movie का स्क्रीन प्ले ठीक ठाक लगा है, क्योंकि जिस तरह से movie स्टार्ट होती है अपनी पूरी सिचुएशन को स्टैब्लिश करती है। मैं मिसेस शुक्ला उसकी फैमिली के बारे में बताया जाता है, वो किस तरह की लॉयर है, किस तरह के केसेस उसके पास आते हैं, किस तरह से ये लड़की उसके पास है, किस तरह से इन्वेस्टिगेशन स्टार्ट हुई है, वो सारी चीज़ें बस ठीक ठाक ही हैं। किसी भी पॉइंट पर ऐसा फील नहीं होता है कि हम इस movie में पूरी तरह से इन्वेस्ट हो चुके हैं और जानना चाह रहे हैं कि अब आगे क्या होने वाला है और कैसे होने वाला है। फिर जिस तरह से ये movie आगे बढ़ती है अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करती है, वो सारी चीज़ें भी बस ठीक ठाक ही हैं। किसी भी पॉइंट पर हम इस movie में पूरी तरह से इमोशनली इंगेज नहीं हो पाते हैं और जो इन्वेस्टमेंट था हमारा वो भी पूरी तरह से नहीं दिखता है, जिसके कारण, अ, जो कुछ भी स्क्रीन पर चल रहा होता है ना वो हम पे उस तरह का इम्पैक्ट नहीं डाल पाता है जिस तरह का उसे डालना चाहिए था। जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स की, किसी भी कैरेक्टर को उतने ज़्यादा अच्छे से लिखा और डेवलप नहीं किया गया है कि हम किसी भी कैरेक्टर के साथ इमोशनली कनेक्ट हो पाए। जो कैरेक्टर्स के पीछे डायनामिक्स थे वो भी बस ठीक ठाक ही थे। बात करो ट्विस्ट एंड टर्न्स की तो उसके नाम पे भी आपको ज़्यादा कुछ देखने को नहीं मिलता है। सारे ट्विस्ट काफ़ी ज़्यादा प्रेडिक्टेबल रहते हैं। आप इस movie की पहले सीन से लेकर आखिरी सीन तक हर एक चीज़ को काफ़ी आराम से प्रेडिक्ट कर पाते हो और आपको पहले से ही पता होता है कि आगे जाके क्या कुछ होने वाला है, जो कि एक बुरी बात है। और भी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स हैं यार इस movie में जिन पे बात करके मैं कोई भी स्पॉइलर नहीं देना चाहता हूँ, इसलिए उन चीज़ों पे बात नहीं कर रहा हूँ, लेकिन हाँ प्रॉब्लम्स काफ़ी सारी हैं। बात करूँ एक्टर्स की परफॉर्मेंस की, सभी एक्टर्स का काम डिसेंट है, किसी का भी काम बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं है, लेकिन किसी का भी काम बहुत ज़्यादा बुरा भी नहीं है। बात करूँ डायरेक्शन और एडिटिंग की, डायरेक्शन बिलो एवरेज है, डायरेक्टर काफ़ी बेहतर movie बना सकते थे, डायरेक्टर के पास एक अच्छा कॉन्सेप्ट था, लेकिन डायरेक्टर ने उसका जो एग्जीक्यूशन कराया ना वो काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। मतलब किसी भी चीज़ पे उन्होंने फोकस नहीं कराया, ना ही इन्वेस्टिगेशन, ना ही कोर्ट रूम ड्रामा, ना ही कैरेक्टर्स पे। आ, बस एक कॉन्सेप्ट था जिसको उन्होंने एज इट इज़ परोस दिया है, किसी भी चीज़ पर उन्होंने काम नहीं करा है, जो कि एक बुरी बात है। जो एडिटिंग है वो ठीक ठाक है, movie सिर्फ दो घंटे चार मिनट की है, जिसके कारण इस movie की लेंथ तो हमें फील नहीं होती है, लेकिन साथ ही साथ हम इस movie के किसी भी पोर्शन में कनेक्ट नहीं कर पाते हैं। बात करूँ प्रोडक्शन क्वालिटी की तो वो ठीक ठाक ही है। तो ओवरऑल मुझे तो ये movie कुछ खास पसंद नहीं आई है। मेरे हिसाब से ये स्किप करने लायक movie है जिसको आप काफ़ी आराम से स्किप कर सकते हो। इस movie में ऐसा कुछ भी नहीं है जिसके कारण मैं आपको रिकमेंड कर पाऊँ, इसी कारण से मैं तो इस movie को रिकमेंड नहीं कर पाऊंगा। लेकिन फिर भी अगर आप लोग ये movie देखना चाहते हो तो आपको कौन ही रोक सकता है। और अगर आप लोगों ने movie देख ली हो तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना कि आपको ये movie कैसी लगी। बाकी मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।